एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है uttarakhand से, जहां पर वास्तविक नियंत्रण रेखा पर चीन के साथ जारी गतिरोध के बीच मध्य वायुसेना कमान प्रमुख एयर मार्शल राजेश कुमार ने uttarakhand के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत से मुलाकात की है। उन्होंने सीमावर्ती इलाकों में वायुसेना को अपनी गतिविधियों में मदद करने वाली सुविधाओं की व्यवस्था करने के लिए सी एम रावत से जमीन देने का अनुरोध किया है। एक आधिकारिक विज्ञप्ति में कहा गया है कि वायुसेना कमान के air officer commanding in chief ने शुक्रवार को सी एम रावत से मुलाकात कर राज्य के पर्वतीय इलाकों में वायु रक्षा रेडार और लड़ाकू विमानों के उतरने के लिए जमीन की उपलब्धता पर चर्चा की है। इस क्षेत्र में सामरिक महत्व को देखते हुए यह पहल की गई है। uttarakhand की सीमा चीन और नेपाल से लगती है। एयर मार्शल कुमार ने कहा कि uttarakhand के पर्वतीय जिलों जैसे कि चमोली, पिथौरागढ़ और उत्तरकाशी में वायु रक्षा रेडार और एडवांस लैंडिंग ग्राउंड जैसी सुविधाएं स्थापित करने से वायुसेना को काफी मदद मिलेगी, क्योंकि ये देश उत्तर पूर्व में है। एयर मार्शल ने पंतनगर, जॉली ग्रांट और पिथौरागढ़ हवाई अड्डों का विस्तार करने तथा चौखुटिया में एक हवाई अड्डे के लिए जमीन आवंटित करने का भी अनुरोध किया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि वायुसेना को अपनी गतिविधियां करने के लिए प्राथमिकता अधिकार पर जमीन उपलब्ध कराई जाएगी और इस आदेश के लिए उपयुक्त जमीन तलाशने के खातिर प्रशासन से एक नोडल अधिकारी तत्काल रूप से नियुक्त भी किया जाएगा। आपको बता दें कि चीनी गतिविधियों को देखते हुए uttarakhand की सीमाओं पर सेना सुरक्षा बल सतर्क हो गए हैं। किसी समय भी uttarakhand से China को जवाब देने के लिए भारतीय सेना तैयार रहे। इसके लिए प्रदेश की सरकार और भारतीय सेना लगातार एक दूसरे के साथ तालमेल बिठाकर काम कर रही है।